Hello my lovely people welcome back to my channel आशा करती हूँ आप लोग सभी अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे और मुझे मिस कर रहे होंगे। तो देखिए मैं आ गई हूँ एक और वीडियो लेके आपके लिए और आज काफ़ी टाइम से पेंडिंग चाट पापड़ी की हमने जो है वीडियो फाइनली बना ली है और अपने आप को तृप्त कर लिया है गोलगप्पे, टिक्की और पापड़ी चाट खा के। <laughs> एक महीने की छुट्टी। तो देखिए यहाँ मैं गोलगप्पे का वो बना रही थी और देखिए मेरा गोलगप्पा फूटा हुआ निकला, बड़ी मुश्किल से मैंने इसको खाया। और ये है टिक्की और ये पापड़ी चाट। और एक ही टिक्की इतनी बड़ी थी कि उसमें जो है मैंने और मेरे हस्बैंड ने खा लिया और खूब सारी पापड़ी हमने मिला करके चाट बनाई थी। तो आधी हम खा चुके हैं, आधी रह गई है और खाई नहीं गई हमसे। ये देखिए गोलगप्पे भी हैं। गोलगप्पे तो मेरे बच्चों ने भी खाए, क्या आप यकीन मानेंगे? और मैं उनका शॉर्ट ज़रूर डालूँगी खाते हुए, देखिएगा आप। तो ये देखिए, ये हमने बनाया। और मैं आपको दिखाती हूँ कि जो पापड़ी चाट को इतना सुंदर मैंने सजाया है, वो कैसे सजाया है। यहाँ है गोलगप्पे गोलगप्पे के लिए जो हमने मसाला तैयार किया था वो मीठी चटनी और पानी। और ये देखिए, ये हमने पापड़ी रख ली है और ये एक बड़ी सी टिक्की जो है करारी सी, वो हमने बना के रख ली है। अब देखिए एक एक पापड़ी को मैं दही चीनी में डुबो डुबो के रखूँगी। यानी कि दही में हमने ऑलरेडी चीनी मिला करके अच्छे से फेंट लिया है उसे और मेक श्योर कीजिएगा दही एकदम थिक हो, एकदम गाढ़ा हो और एक एक पापड़ी उसमें डुबो डुबो के आपने रखनी है। और अब ये जो है ना, हमने थोड़ा सा पानी मिला के थोड़ी सी डिल्यूट कर लिया है। अब इसको हम थोड़ा सा जो है टिक्की पे डाल रहे हैं। आपको अगर टिक्की पे दही नहीं पसंद है तो आप स्किप कर सकते हैं। आप सिर्फ मीठी चटनी, हरी चटनी और कुछ सूखे मसाले जैसे कि आगे मैं बताऊंगी क्या क्या डाल करके खा सकते हैं। पर मेरे हस्बैंड को दही टिक्की के साथ बहुत पसंद है तो मैंने उनको ये दही डाल दिया है। अब इसके ऊपर आप जो है ये देखिए, ये जो हमने गोलगप्पे का मसाला तैयार किया था ना, जिसमें हमने आलू, प्याज, अदरक, मिर्ची और उबले हुए मटर डाले थे, वो थोड़े से हमने टिक्की के ऊपर डाल दिए। और चाट के लिए मैंने अलग से संभाल दिए थे। उबला हुआ आलू है और उनको मैंने छोटे छोटे पीस में काट लिया है और उबली हुई जो है मटर है। ये देखिए, ये हमने पापड़ी पर डाल दिया है। आप कभी भी बाज़ार में पापड़ी खाइए, आपको ज़रूर आलू साथ में मिलेंगे और उबली हुई जो है मटर भी मिलेगी। ये भुना हुआ जीरा पाउडर है जो मैं डाल रही हूँ। इसके ऊपर आप थोड़ा काला नमक डाल दीजिए। अगर आपको चाहिए तो आप इसके ऊपर थोड़ी काली मिर्च और लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, पर क्योंकि मेरे हस्बैंड को पसंद नहीं है तो मैंने सिर्फ़ और सिर्फ भुना हुआ जीरा और काला नमक डाला था। उनको ज़्यादा तीखा पसंद नहीं है, उनको मीठा ज़्यादा पसंद है। तो जो भी तीखापन उनको मिलेगा ना, वो तो हरी चटनी में जितना होगा और जो मैंने टिक्की में स्टफिंग की है दाल की, उसमें जितना होगा उतना ही मिलेगा, उससे ज़्यादा नहीं मिलेगा।
तो ये देखिए हमने भुना हुआ जीरा पाउडर, काला नमक डाल दिया है। अब ये मेरी घर की बनी हुई जो है मीठी चटनी है, अमचूर वाली, गुड़ वाली, ये मैं डाल रही हूँ। दोनों के ऊपर अच्छे से डाल देंगे क्योंकि इसका भी जो स्वाद और फ्लेवर है वो कम नहीं होना चाहिए। तो ये पापड़ी पे डाल दिया और ये दो तीन चम्मच टिक्की के लिए बहुत होंगे, ज़्यादा मत डालिएगा, बहुत मीठा हो जाएगा क्योंकि दही में भी मिठास है ना इसलिए। और अब थोड़ी थोड़ी सी दही और इसके ऊपर से डाल देंगे। ये देखिए, लग रही है ना मज़े की, मुँह में पानी आ रहा है ना, तो ज़रूर बनाना और खाना। और हमेशा की तरह मैं फिर से बोलती हूँ, वीडियो पसंद आए, मेरी मेहनत दिखे, अच्छी लगे तो बहुत सारा प्यार दीजिए, लाइक्स कीजिए, कमेंट्स कीजिए, शेयर कीजिए। और नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, खूब सारा सपोर्ट कीजिए, प्यार कीजिए। और ये देखिए, ये आ गई जी हमारी हरी चटनी जो कि मुझे काफ़ी थिक लग रही थी, तो मैंने इसको थोड़ा सा पानी डाल के डिल्यूट किया है ताकि थोड़ी सी फ्लोइंग कंसिस्टेंसी में आ जाए। तो ये देखिए जी, पानी डाल के थोड़ा पतला कर दिया। अब ये भी हम थोड़े थोड़े जो है वो डाल देंगे अपनी पापड़ी चाट पे और टिक्की चाट पे। मुंह में पानी आ रहा है। <laughs> ऑलरेडी मैं खा चुकी हूँ, उसके बावजूद देख देख के मुंह में पानी आ रहा है। खैर चलिए, ये बन के रेडी है। और अब मैं क्या करने वाली हूँ ना, मेरे पास नमकीन में सिर्फ एक ही नमकीन थी जो थी हल्दीराम की शायद खट्टा नींबू, वो मुझे बहुत पसंद है, तो मैंने वही जो है ना इसके ऊपर थोड़ी थोड़ी सी डाल दी थी डेकोरेशन के लिए। अगर आपके पास अनारदाना हो तो आप ज़रूर डालिए, अगर आपके पास चुकंदर हो तो उसकी जूलियंस कट करके ज़रूर डालिए, उससे और भी खूब खूबसूरत लगता है और भी निखार आता है। चाहे तो आप इसमें जो है कच्ची प्याज छोटी छोटी काट के ऊपर से डाल सकते हैं चॉप करके। तो ये तो देखिए रेडी हो गया है हमारा। अब मैं आपको आगे रेसिपी बताऊंगी कि मैंने सब कुछ कैसे तैयार किया, ठीक है। शुरुआत करेंगे हम मीठी चटनी बनाने से, क्योंकि वो थोड़ा टाइम लेती है, तो जितनी देर में मीठी चटनी बनती है उतनी देर में आप बहुत कुछ कर सकते हो। तो ये बन के रेडी है। चलिए बना लेते हैं मीठी चटनी। कोई भी एक कटोरी ले लीजिए नाप के लिए, उस कटोरी से एक कटोरी भर के अमचूर पाउडर डालिए और एक कटोरी भर के पानी डालिए। अच्छे से मिक्स कीजिए, गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए, और इसको थोड़ा सा सोक करने के लिए रख दीजिए ताकि ये फूल जाए, ठीक है। जब ये फूल जाएगी तो इसमें यही कटोरी से एक कटोरी पानी और डालेंगे। और ये मैंने गुड़ तोड़ के रख लिया था, तो मैं गुड़ डाल लीजिएगा। वैसे तो आधी गुड़ की क्वांटिटी आधी चीनी होती है, पर मुझे इस गुड़ में ही चीनी लग रही थी, तो मैंने कहा यार ऊपर से चीनी डालने की ज़रूरत नहीं है, गुड़ डाल दो और हो जाएगा, क्योंकि ये गुड़ बेकार था, ओटीपी से मंगाया हुआ था ये गुड़।
बेकार गुड़ आया था। और इसमें डालेंगे काला नमक, साथ में डालेंगे देगी लाल मिर्च। आप चाहें तो लाल फ़ूड कलर भी डाल सकते हैं, मैंने नहीं डाला है। और डाला हमने ब्लैक पेपर यानी कि काली मिर्च का पाउडर। फिर हम डालेंगे इसमें गरम मसाला थोड़ा सा और फिर इसमें डालेंगे सौंठ का पाउडर। ये डाल दिया हमने और थोड़ी सौंफ डालेंगे। और ये देखिए भुना हुआ जीरा पाउडर भी डाला है थोड़ा सा और थोड़ी सी साबुत सौंफ डाल दीजिएगा, ये देखिए। ठीक है, अब इसे मिक्स कीजिए, मिक्स करके इसको चूल्हे पे चढ़ा दीजिए और साइड बाय साइड काम करते करते भी ध्यान रखिएगा कि ये नीचे चिपके नहीं, इसको हिलाते रहिएगा। और अगर आपको लगे बहुत ज़्यादा थिक हो रही है तो थोड़ा पानी ज़रूर डाल दीजिएगा। ठीक है, और मैंने इसमें कटा हुआ खजूर भी डाल दिया था चटनी में। अब जो है मैं यहाँ पर गोलगप्पे के लिए तैयारी कर रही थी तो मैंने यहाँ पर ले लिया था उबला हुआ मटर। इसमें से थोड़ा मैं पापड़ी के लिए अलग निकाल रही हूँ और मैंने प्याज अदरक, लहसुन और हरी मिर्च चॉप कर ली थी जो मैं इस उबले हुए मटर में मिला दूँगी। इसके अंदर थोड़े से सूखे मसाले जैसे थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा काला नमक, थोड़ी सी मिर्ची और नींबू का रस मिला देंगे तो ये आपका मसाला रेडी हो जाएगा गोलगप्पों में भरने के लिए। ठीक है, इसको बना के साइड में रख दीजिए। और देखिए मैंने उबला हुआ भी एक आलू मिला दिया है इसके अंदर, तो अब ये कंप्लीट हो गया है। इसमें आप चाहें तो थोड़ा सा धनिया पत्ता काट के डाल सकते हैं, थोड़ा सा आ, आ, वो जो होता है ना पुदीने का पत्ता भी काट के डाल सकते हैं, पर मैंने नहीं डाला है क्योंकि हम ऑलरेडी धनिया पुदीने के पत्ते का फ्रेश गोलगप्पे का पानी बनाएंगे जो आप आगे देखेंगे। तो आपने देख लिया, इसमें मैंने डाला है भुना हुआ जीरा पाउडर, काला नमक, मिर्ची, गरम मसाला और नींबू का रस, उबला हुआ आलू, प्याज, अदरक, लहसुन, मिर्ची चॉप करके, और इसके अंदर ऑलरेडी जो है बॉइल्ड मटर थे। तो ये रेडी हो चुका है। अब इसको आप साइड में रख दीजिए। देखिए मैं नींबू भी काट के, एक छोटा सा नींबू लिया, काट के दोनों डाल दीजिए तो उसमें खटास भी आ जाएगी। अब हम बनाएंगे चटनी। चटनी के लिए ले लीजिए आप, आ, अगर आपने एक मुट्ठी धनिया ली है ना तो आधी मुट्ठी आप आ, जो पुदीने के पत्ते हैं वो ले लीजिए। मिर्च अपने हिसाब से डालिए, अदरक थोड़ी सी चाहिए आपको, आधे इंच से भी छोटा टुकड़ा, ठीक है। दो चार कलियां लहसुन की चाहिए और इनको धो करके पत्तियों को डाल दीजिए और नमक डाल दीजिए, इमली का पेस्ट डाल दीजिए और भुना हुआ जीरा पाउडर डाल दीजिए, बस। और नमक में मैंने काला नमक का ही यूज़ किया है, आप चाहें तो नॉर्मल नमक भी यूज़ कर सकते हो। बस ये देख लीजिएगा कि जो आप पुदीना यूज़ कर रहे हो ना उसमें कोई काले वाले पत्ते ना हो, वरना टेस्ट बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। तो ये हम बना रहे हैं चटनी, ठीक है। चटनी यहाँ पे हम इसको पानी डाल के पीस लेंगे और पीस करके फटाफट फ्रिज में रख दीजिए। फ्रिज में रखने से ये होगा ना कि जब तक आपका सारा सम मतलब सब कुछ रेडी होगा ना तब तक ये ठंडी हो जाएगी, क्योंकि हमें ठंडी ही चाहिए।
तो जब ये चटनी बन के रेडी हो जाएगी, उसके बाद हम बनाएँगे गोलगप्पे का पानी। ये देखिए, मैंने इमली का पेस्ट डाल दिया है। अपने हिसाब से डालिए, बेशक थोड़ा कम डालिए पहले, और कम लगे तो बाद में आप टॉप अप कर सकते हो। एकदम से ज़्यादा डाल देंगे, खट्टा हो जाएगा तो मज़ा नहीं आएगा। तो ये चटनी हमारी रेडी है। और देखिए, गोलगप्पे के पानी के लिए मैंने दो हरी मिर्चें ली हैं, दो तीन चार जो है छोटी लहसुन की कलियाँ हैं, एक छोटा सा टुकड़ा अदरक का है और पुदीना और धनिया बराबर बराबर क्वांटिटी में है। प्लस इसमें भी मैंने काला नमक डाला है, भुने हुए जीरे का पाउडर डाला है और हींग डाली क्योंकि मैं बना रही हूँ हींग वाला गोलगप्पे का पानी, ठीक है। और इसमें भी मैंने खट्टास के लिए जो है वो डाला था इमली का पानी। तो आप नींबू डाल सकते हैं अगर इमली नहीं है, इमली है तो इमली डाल सकते हैं। और ये देखिए हमने छन्नी से अच्छे से छान लिया था ताकि कुछ भी इसमें रहे नहीं। और फिर इसमें मिलाइए आप ठंडा ठंडा पानी। अब मेरे पास ना वो नहीं था, क्या कहते हैं, बूंदी। आपके पास बूंदी हो तो बूंदी ज़रूर डालिएगा, आपको अच्छी लगेगी इसके साथ। मेरे पास नहीं था। आप इसमें अच्छे से टॉप अप कर दीजिए ठंडे पानी को जितनी आपको ज़रूरत लगे। और फिर टेस्ट करके देखिए, नमक वमक कम लग रहा हो तो डाल दीजिए। जैसे मुझे नमक कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा नमक डाल दिया था, थोड़ी सी हींग और डाल दी थी, ठीक है। थोड़ा पानी और डाला, फिर फिर भी मुझे थोड़ा नमक कम लगा, थोड़ा और नमक डाल दिया। तो ये आप कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। मिर्ची कम लगे, आपको लगता है मिर्ची और चाहिए तो आप काली मिर्च का पाउडर डाल सकते हो। आप हमारे यहाँ मिर्ची खाते कम है तो मैं नहीं डाल सकती। अब इसको ले जा करके फ्रिज में रख दीजिए। तो देखिए हमारी गोलगप्पे का मसाला तैयार है, गोलगप्पे का पानी तैयार है और हरी चटनी तैयार है और मीठी चटनी हमने पकने के लिए छोड़ रखी है। यहाँ पर तैयारी कर लेते हैं टिक्की के स्टफिंग की। यहाँ मैंने देखिए चने की दाल उबाल के रखी है, ठीक है। इसको बस हमें तड़का देना है, भूनना है, इसमें बिल्कुल पानी नहीं होना चाहिए। ध्यान रखिए इसमें पानी ना हो। कढ़ाई चढ़ा दीजिए। कढ़ाई में आपको दो चम्मच सरसों का तेल डालना है और उसमें जो है जीरा और हींग डाल दीजिए। क्या देखिए हमारी मीठी चटनी भी बनके रेडी हो गई है। जितनी ज़रूरत है उतनी कटोरी में निकाल दीजिए, बाकी स्टोर करके फ्रिज में रख दीजिए। अब ले लिया मैंने कढ़ाई, ये देखिए कढ़ाई ले ली है। अब इस कढ़ाई में दो चम्मच तेल डालेंगे, थोड़ा सा ज़ीरा डालेंगे, थोड़ी सी हींग डालेंगे। जब ये चटक जाए, भून जाए तो उसमें हम डालेंगे जो हमने दाल उबाल के रखी है, ठीक है। और उस दाल में हमने कुछ ज़रूरत के सूखे मसाले डालने हैं, जैसे कि धनिया पाउडर, गरम मसाला पाउडर, अमचूर पाउडर, मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर, काला नमक, भुने हुए जीरे का पाउडर और थोड़ा सा सौंठ का पाउडर, क्योंकि मैंने इसमें अदरक और वो मिर्ची नहीं डाली है ना तो मैं थोड़ा सा सौंठ का पाउडर भी डाल दूँगी, जिंजर पाउडर जिसे कहते हैं। और बस इसको मिला लीजिए, मिला करके थोड़ी देर भूनिए, जैसे ही आपको लगे कि ये कम्प्लीटली भून गया, पाँच मिनट में रेडी हो जाता है। पानी कम्प्लीटली ख़त्म हो जाना चाहिए बस, और ये रेडी हो गया। इसमें आप चाहें तो इसमें पनीर डाल सकते हैं, आप चाहें तो इसमें मटर भी डाल सकते हैं, पर मुझे नहीं पसंद है तो मैंने सिर्फ और सिर्फ चने की दाल की स्टफिंग बनाई है। आप चाहें तो यहाँ पे हरा धनिया भी काट के डाल सकते हैं। चलिए जी, अब कर लेते हैं इसको ट्रांसफ़र और साथ में आलू की तैयारी कर लेते हैं। टिक्की बनानी है तो आलू भी करने पड़ेंगे, तो मैंने आलू उबाल के ऑलरेडी फ्रिज में रख दिए थे, छिल लिए हैं, अब उन्हें कद्दूकस करेंगे। तो ये ले आए हम आलू, और एक आलू काट के हमने जो है उसमें डाल दिया कटोरी में, जो कि हम यूज़ करेंगे पापड़ी के लिए। ये देखिए मैं कद्दूकस कर रही हूँ, बिल्कुल भी लम्स और बम्स नहीं होने चाहिए, नहीं तो आपकी टिक्की फट जाएगी और नहीं बनेगी, इस बात का ख्याल रखिएगा, ठीक है। देखिए आलू घसने के बाद मैंने इसमें एक चम्मच जो है आ, बेसन डाला था, दो चम्मच तेल, नमक स्वाद अनुसार और कुछ आधा चम्मच जो है मैंने ब्लैक पेपर पाउडर डाला था और पाँच से छः चम्मच भर के मैंने इसमें कॉर्नफ्लावर डाला है। ये जो है ना आलू, इसमें बिल्कुल नमी नहीं होनी चाहिए। ये देखिए बिल्कुल आटे जैसा गूंद जाना चाहिए, एकदम सॉफ्ट। चलिए अब टिक्की बना लेते हैं। तो लोई ले लीजिए और इसको जैसे पराठा पराठा बनाते हैं तो हम जब कटोरी से बना के भर लेते हैं ना, ये देखिए कटोरी से बनाइए, स्टफिंग भर लीजिए और ऐसे ही मैं दो तीन चार बना करके, ये जैसे दो बन गई थी तो मैंने सोचा कि मैं एक और बना करके फिर इन्हें फ्राई कर लूँ। तो यहाँ देखिए मैंने ये जो है सिंपल चार बनाई थी, चार में से एक ही मेरे हस्बैंड और मैं खा पाए, एक मैं उनके ऑफिस में दे दूँगी, फिर भी दो बच जाएंगी। देखिए तवा ही ले लिया था मैंने, तवे में अच्छे से मैंने ऑयल डाल दिया था। ऑयल बढ़िया से गर्म हो जाए तो आप अपनी टिक्कियों में हल्का सा मैदा कोट करके और डाल दीजिए। बहुत हल्का सा मैदा कोट करना है ताकि टिक्कियाँ फटे नहीं, बस इतना ध्यान रखिए। और अब ये देखिए जैसे ही इसमें कलर आ जाएगा मैं पलट दूंगी। और जब ये प्रॉपर सिक जाएंगी ना तो इनको करारा करने के लिए मैं तवे के ऊपर ही इस पलटन से अच्छे से प्रेस करके थोड़ा इसको फ्लैट कर लूँगी ताकि ये करारी हो जाए। और धीमी आंच में पकाइए ताकि ये जले नहीं और इसका इसका मतलब जल्दी पके नहीं, आराम से पके।
ठीक है? तो ये हम अब बना लेंगे। ये देखिए मैंने पलटन से ही इसको दबा करके फ्लैट कर लिया था और इनको अब हम अच्छे से करारा होने तक सेक लेंगे और फिर निकाल लेंगे और फिर बची हुई दो जो हैं उन्हें भी एक एक करके सेक लेंगे। तो जी वीडियो एक बार फिर से बोल रही हूँ, पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। खूब सारा प्यार दीजिए, सपोर्ट कीजिए और मेरा इंतज़ार कीजिएगा। मैं आऊँगी एक और वीडियो के साथ कल। तब तक के लिए इसको देखिए, एंजॉय कीजिए और हो सके तो आप लोग भी ज़रूर बनाइए, खाइए और फिर मुझे बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी, आपसे रेसिपी बनी तो कैसे बनी, आपने आप लोगों ने एंजॉय किया कि नहीं किया, सब कुछ बताइएगा, ठीक है। तो ये देखिए ये भी जो है बन के अब रेडी हो चुकी है। एक और मैंने डाल दी क्योंकि तेल कम था तो मैंने और तेल लेना, उसको वेस्ट करना ज़रूरी नहीं समझा, तो मैंने उसको अब जो दो बची हैं उनको एक एक करके ही इस पर सेक लेंगे। ध्यान रखिएगा धीमी आंच पे करिए, नहीं तो ये जल जाएगी ऊपर ऊपर से और अंदर से कच्ची रह जाएगी, वो हमें नहीं चाहिए। देखिए मैंने फिर से पलटन से फ्लैट कर लिया है और इसको अब अच्छे से हम करारा होने तक पका लेंगे। मुझे बनाने में बहुत मज़ा आया और खाने में उससे ज़्यादा भी बहुत मज़ा आया। <laughs>